पैदा तो मैं भी शरीफ हुआ था, पर शराफत से अपनी कभी नहीं बनी। जरा हम भी तो देखें कि हमसे बड़ा शैतान कौन पैदा हुआ।
The Clown Prince held a press conference yet again. Clown Prince. The Clown Prince held a press conference yet again. झूठ के सहारे पे क्लाउन प्रिंस ने आज पुनः एक प्रेस कांफ्रेंस किया है। यह उनकी आदत बन चुकी है। देश की जनता जान चुकी है कि झूठ पर, फरेब पर, कंफ्यूजन क्रिएट करके जिस प्रकार का अपना राजनीतिक इमारत बनाने की कोशिश राहुल गाँधी कर रहे हैं, यह संभव नहीं है। आपको याद होगा कि चंद दिनों पहले air chief marshal BS Dhanoa साहब ने रफाल डील के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया था वो शब्द थे, it is a game changer. Rafale will be a game changer. वो गेम चेंजर है। देश की सुरक्षा को एक नए दिशा में लेने के लिए उसका एक बहुत महत्वपूर्ण ओहदा है। यह खुद एयरफोर्स के चीफ कह रहे हैं। एयरफोर्स के चीफ जो कहते हैं, राहुल गाँधी ठीक उसके विपरीत कहते हैं। The question is, who is to be believed, the air chief marshal of India और राहुल गाँधी? बंधुओं, और तो और देश का सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट में कुछ लोगों ने कांग्रेस के कहने पर, at the behest of Congress party, कुछ लोग गए थे पीआईएल लेकर। पीआईएल मतलब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन नहीं बंधुओं, पीआईएल मतलब पॉलिटिकल इंटरेस्ट लिटिगेशन लेकर। उसका हश्र क्या हुआ, उसका नतीजा कल सुप्रीम कोर्ट के पटल पर क्या रहा, वह भी आपने देखा था। खुद सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल दो टूक शब्दों में कहा कि इन पीआईएलों का हम संज्ञान नहीं ले रहे हैं। पीआईएल के मुख्य उद्देश्य क्या थे? जो मुख्य मांग पीआईएल की थी वो दो टूक थी। पहला मांग था कि प्राइसिंग में कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ी है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट प्राइसिंग को लेकर सवाल पूछे। और दूसरी मांग जो पीआईएल में रखी गई थी वो यह था कि the deal should be scrapped. दोनों विषयों में सुप्रीम कोर्ट ने बड़े स्पष्टता के साथ कहा, ना तो हमें प्राइसिंग चाहिए और ना ही टेक्निकलिटी पर किसी प्रकार का उत्तर चाहिए। यही एक बहुत बड़ा सवाल कांग्रेस पार्टी पर उठाती है। आपके पास इतना कुछ कागज है, the clown prince claims of having all kinds of details about the Rafale, why doesn't the clown prince and his team go to the Supreme Court? आप सुबह सीवीसी जाते हैं, शाम को सीएजी के पास चले जाते हैं, दोपहर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, आप कोर्ट क्यों नहीं चले जाते हैं ये सारे कागजात पकड़कर? आपका एक व्यक्ति गया था कोर्ट, एक व्यक्ति ने आपका पीआईएल करने की कोशिश भी की थी, वो भी विड्रॉ हो गया, आपने उसे विड्रॉ करवा दिया। क्यों विड्रॉ करवा दिया? आपके पास तो सारे सबूत थे। क्या आपको विश्वास नहीं है सुप्रीम कोर्ट पे? बंधुओं, एयर चीफ मार्शल सही है या राहुल गाँधी सही है? सुप्रीम कोर्ट सही है या राहुल गाँधी सही है? कोई सही नहीं, केवल राहुल गाँधी सही। राहुल गाँधी जी ने झूठ पर झूठ का प्रयोग किया। आज राहुल गाँधी ने पुनः कहा कि फ्रांस के पूर्व प्रेसिडेंट ने, और मुझे कहते हुए कष्ट हो रहा है कि झूठ का प्रयोग कैसे किया जाता है, राहुल गाँधी ने कहा फ्रांस के पूर्व प्रेसिडेंट होलांद साहब ने कहा कि भारत के प्रधानमंत्री भ्रष्ट हैं। मैं चैलेंज करता हूँ, भारतीय जनता पार्टी इस हाई पोडियम से चैलेंज करती है, mister राहुल गाँधी, you are the president of one of the important political parties of this country. We challenge you to produce any such statement where the former president of France has claimed thus. कहाँ पर फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति ने इस प्रकार के भाषा का प्रयोग किया है? आप वो कागज की टुकड़ी, आप वो जवान उनके दिखा दीजिए, कोई ऐसी बाइट हो आप दिखा दीजिए। You can not play mockery with Indian polity and national security. आप यहाँ मॉकरी कर रहे हैं नेशनल सिक्योरिटी के साथ। कहाँ कहा है होलांद साहब ने? आप सबने media में दिखाया, हमने भी प्रेस कांफ्रेंस किया, आदरणीय रविशंकर प्रसाद जी ने अगले दिन प्रेस कांफ्रेंस किया था। होलांद साहब ने कहा कि जहाँ तक दसौ का विषय है, जहाँ तक रफाल का विषय है, दसौ जानती है, I am not aware, Dassault knows it. जो ओईएम है, ओईएम का माने है ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर। वैसे ओईएम का मायने भी अगर राहुल गाँधी से पूछ लिया जाए तो वो पूछेंगे बगल वाले से ओईएम का मतलब क्या है। केवल राजनीति करनी है, किसी विषय पर तथ्यात्मक रूप से जानकारी उनके पास नहीं है। The OEM knows it, I am not aware. This was the statement of Mr. Hollande, which every one of you are aware of it, and it was in the media. दूसरा झूठ, राहुल गाँधी जी आज पुनः झूठ पकड़े जाने के बाद भी दोबारा झूठ कहने की हिम्मत अगर इस देश में किसी की है तो वो राहुल गाँधी जी की है। आज राहुल गाँधी जी कह रहे थे कि सीक्रेसी क्लॉज में फ्रांस के राष्ट्रपति ने हमारे पीएम के ऊपर उंगली उठाया, मैक्रॉन। आपको याद होगा सदन के पटल पे जब नो कॉन्फिडेंस मोशन पर वोटिंग होने वाली थी, उसी समय राहुल गाँधी सदन के पटल पे कहते हैं कि मेरे कान में आके फ्रांस के राष्ट्रपति ने कहा था कोई सीक्रेसी क्लॉज नहीं है, आप बिल्कुल सब कुछ सरेआम कर दीजिए, बता दीजिए। तुरंत उसके चंद घंटों के पश्चात फ्रांस की सरकार ने एक चिट्ठी जारी की थी और कहा था कि राहुल गाँधी झूठ बोल रहे हैं, राहुल गाँधी is lying.
वो सब होने के बाद भी the clown prince still has the audacity of holding a press conference and lie through his teeth. मतलब पुनः झूठ बोलना, एक बार झूठ पकड़े जाने के बाद, यह राहुल गाँधी जी की निर्लजता है। मैं अच्छे शब्दों का प्रयोग करूँगा, राहुल गाँधी जी की तरह बुरे शब्दों का प्रयोग नहीं करूँगा, मगर मैं कहूँगा यह निर्लजता है। This is shamelessness that once being exposed that you are lying, you yet again lie. Rahul ji, आपने ये चार पाँच मिनट का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रटा रटाया प्रेस कॉन्फ्रेंस आप करते रहते हैं, हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, आपके परिवार के ऊपर सवाल पूछा था रफाल को लेकर। ये संजय भंडारी कौन है? संजय भंडारी का आपके घर के दामाद रॉबर्ट वाड्रा जी के साथ क्या रिश्ता है? रॉबर्ट वाड्रा जी को 19 करोड़ का मकान लंदन में क्यों दिलवाया? पैंतीस हजार पाउंड का रिफर्बिशिंग अर्थात फर्निशिंग उसमें क्यों कराया? इस सब का पूरा का पूरा कच्चा चिट्ठा हमने यहाँ आपको, अ, सीडी के माध्यम से भी दिखाया था। उसका एक भी जवाब नहीं आया, एक भी जवाब नहीं आया। और यहाँ ये चार पाँच मिनट का प्रेस कॉन्फ्रेंस रोज झूठ के आधार पर करते हैं। पूरा गांधी परिवार भ्रष्ट है, दो लोग बेल पे बाहर हैं, मां बेटे, और एक के चोरी के विषय में जितना कहा जाए रॉबर्ट वाड्रा उतना कम है। पूरा परिवार भ्रष्ट परिवार है और दूसरों की तरफ उंगली दिखा रहे हैं। राहुल गाँधी जी, आपने आज कहा कि पीएम अंबानी के पीएम है। राहुल जी, हमने एक बार आपसे सवाल पूछा था, जिन पंद्रह लोगों के बारे में, पंद्रह उद्योगपतियों के बारे में आप कहते हैं, एक भी उद्योगपति उनमें से दिखा दीजिए, सीना ठोक के पूछते हैं, एक भी उद्योगपति अगर हमारे समय में अमीर बना हो तो बता दीजिए। इनमें से सारे लोग अमीर आपके सामने बने हैं, आपके परिवार के होते हुए बने हैं। और तो और आपने अंबानी के पीएम कहा, क्या आपके पिताश्री रेस्पेक्टेड श्री राजीव गांधी क्वात्रोची के पीएम थे? क्वात्रोची आए थे इटली से सोनिया जी के साथ। विवाह के पश्चात क्वात्रोची का एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण भूमिका भारतवर्ष में रहा है। किस प्रकार थ्री लाख, अ, यूएस डॉलर्स, वो जो उनका अकाउंट में पैसा था थ्री मिलियन यूएस डॉलर्स का क्वात्रोची का, उसको कैसे डिफ्रीज कराया गया बोफोर्स के समय, ये आप और मैं जानते हैं। सोनिया गांधी जी ने एक डिप्लोमेट भेजा इंडिया से कि आप जाके अकाउंट डिफ्रीज कराइए, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि किसी भी कीमत पर क्वात्रोची का बैंक अकाउंट डिफ्रीज नहीं होना चाहिए। क्या was Rajiv Gandhi the prime minister and server to Quattrocchi? What kind of words do you use, Mister Rahul Gandhi?
There was recently a news report which most of you carried that Rajiv Gandhi had acted as a middleman in the Swedish Saab Scania, which was selling Viggen fighters aircrafts to India in 1970. वो तो ऑफिशियल मिडलमैन थे। ऑफिशियल मिडलमैन का हिंदी में इस्तेमाल नहीं करना चाहता हूँ, मैं उस स्तर पर नहीं आना चाहता हूँ जिस स्तर पर राहुल गाँधी गिर चुके हैं। आपके पिताश्री तो ऑफिशियल मिडलमैन थे उसमें। You come from a family of middleman, you come from a family where middlemanship is extremely important. You have earned money out of every deal in defense that took place in India prior to 2014. You have jeopardized the defense of this country. आप खिलवाड़ करते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ। स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ कहां 44 से डिक्रीज होके 31 पे आ गया था। हाथ पे हाथ धर के 10 वर्षों तक बैठे हुए थे क्योंकि आपके घर के दामाद रॉबर्ट वाड्रा को उसका हिस्सा नहीं मिल रहा था। और आज आप प्रश्न उठा रहे हैं। इंटरनल पेपर्स है डसो के हमारे पास, आपके पास होंगे इंटरनल पेपर, वो किस media हाउस में छपे हमें पता है, हमारे पास तो एक्सटर्नल और रियल पेपर है। जो पेपर आप सबके सामने है, पब्लिक डोमेन में है, डसो का वो पेपर हमारे पास है। क्या कहती है डसो? डसो कहती है within the framework of the September 2016 inter government agreement between France and India, Dassault Aviation has sold 36 Rafale aircraft to India. In compliance with the Indian regulations, defense procurement procedure, and as frequent with such a contract, Dassault Aviation has committed to offsets in India worth 50% of the value of purchase. मोटा मोटा इसका अर्थ अगर मैं हिंदी में समझाऊं तो डसो कहती है कि हां, हमने ऑफसेट दिया इंडिया में, वो मैंडेटरी है। 50% का ऑफसेट देना मैंडेटरी है। 2005 में यूपीए की सरकार ने जो कानून बनाया था जिसके अंतर्गत ऑफसेट देना मैंडेटरी है, आप वहां से ऑफसेट हटा देते हैं और रिलायंस ले आते हैं। ये किस प्रकार के मिस इंफॉर्मेशन की राजनीति कर रहे हैं राहुल गाँधी? सुप्रीम कोर्ट से बड़े आप, फ्रेंच गवर्नमेंट और इंडियन गवर्नमेंट से बड़े आप, एयर चीफ मार्शल से बड़े आप। ओईएम का फुल फॉर्म पूछो तो ओईएम का फुल फॉर्म मालूम नहीं होगा। देश के सुरक्षा के साथ खिलवाड़, enough is enough. The people of this country do not want a clown prince to play with the national security of their country. सभी प्रश्नों का उत्तर दिया गया है, पब्लिक डोमेन में दिया गया है। आपके डील से हमारा डील 9% कोर में और वेपनाइज सिस्टम में 20% कम था।
हर चीज का उत्तर दिया गया है। उसके बावजूद आप इसमें राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं। You will not be successful. आपका परिवार मिडिल मैन का परिवार है। मैं मिडिल मैन का हिंदी इस्तेमाल नहीं करूँगा, आप लोग अनुवादित कर सकते हैं। आपने जीवन भर मिडिल मैनशिप देखा है अपने परिवार के अंदर, इसलिए शायद आप उससे बाहर नहीं आ पा रहे हैं। But we stand firmly with truth and we stand with the national security of this country. We stand with the Supreme Court, which has said that on the price of Rafale, we will not be inquiring. We stand with the Air Chief Marshal when he categorically states that Rafale is a game changer. And we do not stand with the falsities propagated by the clown prince, Mr. Rahul Gandhi. Thank you so much. And just a second, sir. Just before the thank you, आप इतना रिलायंस रिलायंस कर रहे हैं, तो ये रविशंकर प्रसाद जी ने भी दिखाया था, आदरणीय रविशंकर जी ने, मैं दोबारा दिखाता हूँ। Dassault Aviation India enters into a pact with Reliance and Defence. ये फरवरी 12 2012 का है, रॉयटर्स का है। डसॉ का और रिलायंस का पैक्ट हुआ। French defence major Dassault RIL ink MOU for collaboration in defence sector, February 12 2012। आप देखिए जरा इसको। Reliance Dassault planning facility to produce warplane, December 10 2013, ये भी न्यूज रिपोर्ट आपके पास है। तो what were you doing when all these reports were appearing, when you had an MOU with her, when during your tenure, MOUs were signed with Reliance, were you acting just as a government of one family or one, one, one industrialist? Mister राहुल गाँधी, आप झूठ कितना भी बोल ले, याद रखिए झूठ के पाँव नहीं होते, इसलिए झूठ चल नहीं सकता। धन्यवाद।
सर,
देवेंद्र जी,
दो सवाल है। एक तो ये कि हम लोगों में से बहुत सारे लोग हिंदी मीडियम के हैं, तो मिडिल मैन का हिंदी जानते नहीं, तो आप बोल देते तो ज़्यादा अच्छा रहता। दूसरी चीज़ की शिवसेना, वहाँ से कोई मिडिल मैन नहीं आता शिवसेना से, वो ये कह रहे हैं कि राफेल को लेके जनता के अंदर बहुत ज़्यादा संदेह है और खुद प्रधानमंत्री को जवाब देना चाहिए, प्रवक्ताओं की आवश्यकता नहीं, उनके जवाब से ये नाकाफी है उनका जवाब देना।
देखिए, पहली बात है, जहाँ तक मिडिल मैन का हिंदी है, देखिए आप लोग ट्रांसलेट खुद करिए। मुझे लगता है ए, ए, कुछ चीजें अंग्रेजी में ही ठीक लगती है, उसे रहने दिया जाए ना। हाँ, नहीं नहीं, कुछ चीजें ठीक है, आप लोग ट्रांसलेट करिए, स्वाभाविक है, अंग्रेजी न्यूज़पेपर उसे अंग्रेजी में लिखेंगे, ए, हिंदी वाले कल लिखेंगे, कल हेडलाइन में आ जाएगा। जहाँ तक दूसरों का सवाल है कि उसमें उत्तर दिया जाए, मुझे लगता है जिन लोगों को लगता है कि उत्तर नहीं दिया जा रहा है, वो कृपया करके रोज अखबारों में आदरणीय डिफेंस मंत्रालय की ओर से डिफेंस मंत्री की खुद की इंटरव्यू छप रही है, एक एक प्रश्न का उत्तर दिया जा रहा है तमाम चैनलों में, क्योंकि हम डेमोक्रेसी में विश्वास करते हैं, ये देश जनता का है।
जो प्रश्न जनता पूछेगी, किसी भी प्रश्न से यह सरकार नहीं भागती है। एक अठन्नी चवन्नी का घपला यह सरकार नहीं करती है। इसलिए हम किसी से नहीं डरते हैं। देश के सुरक्षा के साथ जो खिलवाड़ करेगा, कान खोल के सुने, उसे एक्सपोज किया जाएगा, उसके साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा।
संबित जी, डिफेंस मिनिस्टर जो है फ्रांस और राहुल गाँधी ने ये भी सवाल उठाया कि आखिर इसी वक्त वो फ्रांस क्यों गए?
सर, सर रवि जी, इसके लिए डिफेंस मिनिस्ट्री ने खुद एक वक्तव्य जारी किया है। पूर्व निर्धारित सब कुछ राहुल गाँधी जी से पूछ के, कौन कहां राहुल गाँधी इटली चले जाते हैं, प्राइवेट जेट में छुट्टी मनाते हैं, न जाने कहां कहां जाते हैं, वो, वो पूछ के जाते हैं। जब मंत्रालय, मंत्री, ये सरकार है इंडिया की, अगर पूर्व निर्धारित योजना के अनुसार किसी देश में कोई भी मंत्री जा रहा है तो क्या नहीं जाए? देखिए, we have to keep aside the petty domestic politics for the larger benefit of the country. Sir, एक सेकंड।
आपने कहा कि चवन्नी अठन्नी का घोटाला नहीं किया है, इसलिए हम किसी से नहीं डरते। राहुल गाँधी ने आज कहा है कि प्रधानमंत्री इस्तीफा दें, क्या इस्तीफे से डरते हैं?
देखिए, I have begun this press conference by using a term deliberately, which Mr. Jaitley had used for Mr. Rahul Gandhi, that is clown prince. The clown prince can demand a number of things. वो रेजिग्नेशन दे दे, ये कर दे. Are we supposed to answer all that? Of course not. I have told he hardly understands, uh, what is central to all these issues. मैं आप लोग देश के विद्वान, uh, लोग हैं। नेक्स्ट प्रेस कांफ्रेंस में आप लोग ओईएम का फुल फॉर्म जरा राहुल गाँधी से पूछिएगा तो रफाल डील में डसो is OEM, आप पूछिएगा सर ओईएम क्या होता है, वो अगर बगल में रणदीप सुरजेवाला से नहीं पूछेंगे तो मेरा नाम बदल दीजिएगा, क्या है पता, ये करेंगे, आप देखिएगा, आप पूछिएगा उनसे।
Sir, but you ignored the question on MJ Akbar. You're not answering on MJ Akbar?
Sir, I have come for a particular issue. I'll answer, I'll take every question on this issue.
Sir, there are two, two questions.
No, you've taken questions before on different issues also.
Sir,
MJ Akbar, MJ Akbar question.
Sir, I, I have come only on the false allegations of, uh, uh, Rafale. So which one? I,
uh, sticking to Rafale, since you abstained from answering on MJ Akbar and, and the party also. Uh, the first thing I want to say is I was there with Rahul Gandhi and he did not say the, uh, the French, former French president called him corrupt. Second thing is, if the BJP is clean and the Prime Minister we believe is clean, why don't you just form a JPC and get done with it?
why should we? No, no, just a second. Let me tell us, uh, let me tell you, yesterday there were PILs which appeared in front of the Supreme Court. Which is more supreme, the Supreme Court or these political allegations coming from a political party which wants, which wants, which... No, as far as truth is concerned, ultimately everything goes to the Supreme Court, and that's why I, I firmly believe that you all... Let me complete. I'll answer. I'll answer every question, madam. I'll take your question, Liz ji. I'll take your question also.
So why doesn't, if, if as claimed by Mr. Rahul Gandhi and the Congress party, if they have some substantial proof, why running to the CVC, CAG, go to the court? Remember, in Coalgate case, in 2G case, we had gone to the court. The licenses were cancelled by the Supreme Court. Thereafter, there was a ruckus created in Parliament. And thereafter, everything went to a JPC. Just because a clown prince demands something, all his demands are to be met. No, sir. Things have to be followed and no compromise with the national security. Liz.
But sir, you can't mislead people. You know, Parliament is supreme. In a democracy, Parliament is supreme. If we have Supreme Court for everything, why should there be a government?
No, of course, you are right. You are right in stating that the parliament is supreme. And that is why on every question pertaining to these important issues, we have not shied away from answering. We have categorically answered on pricing. On the floor of parliament, I remember answers were taken, and Mr. Ravi Shankar Prasad, I can even vouch for that. He held a press conference within the premises of the parliament to say that the deal that we had struck was 9 percentage less than the deal that was notional during the Congress era. So just because you have a whimsical allegation string, you to say that we should go ahead in a particular direction is something which the country does not accept. Thank you, friends. Only on this issue, sir. Uh, no, only on this issue. Any. Thank you.